नमस्कार आप लाइफ सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ जैशुकला पिता राम बिलास पासवान के लंबी विमारी के बाद निधन हो जाने के बाद से ही चिराग पासवान अब तक उस प्रकार से चुनावी मोड में नहीं आ पाए हैं जिस प्रकार से उन्हें आना चाहिए थ जाहिए भी है क्योंकि पिता के मृत्तियों के बाद चिराग पासवान लगाता रहे हैं कुछ कामों में व्यस्त हैं और ऐसे में एक नई खबर निकल कर आ रही है उतो हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहरे ये जान लीजिए कि चिराग पासवान जो है अब परसों से अ खबता से भी कम का समय रह जाएगा लोगों के बीद जाने और अपने पक्ष में वोट की अपील करने का ऐसे में चिराग पासवान ने खुद ही ये फैसला लिया है कि वो लोगों के बीच बस से यात्रा करके पहुँचेंगे और लोगों को संबोधित करेंगे हाला कि दो ह पासवान अपने चुनावी अभियान की शुरुगात करने जा रहे हैं इसका मतलब ये है कि पहले चरण के परचार के लिए उन्हें एक हफते से भी कम का समय मिल पाएगा ऐसे में चिराग पासवान हेलिकॉप्टर से चुनाव परचार करके ही समय की भरपाई कर पाते लेक चिराग पासवान सीधे से जन्ता से समबाद करते हुए अपना चुनावी अभियान चलाना चाहते हैं इसके लिए रोजाना एकताय कारिक्रम और रूट के मताबिक बस में बैट कर उस रास्ते पर जगा जगा चोटी चोटी सभाएं आयोजित करने की योजना बना रहे हैं इसका फाइदा ये होगा कि जिस रास्ते से वो गुजरेंगे उन रास्तों पर वो लोगों का भिवादम भी स्विकार करते जाएंगे और ज़रूरत पढ़ने पर उनसे रुख कर बातचीत भी करेंगे हलाकि ऐसा भी नहीं है कि चिराग पासवान हेलिकॉप्टर का इस्तेमाल बिल्कुल ही नहीं करेंगे सूत्रों का कहना है कि यदा कदा चिराग पासवान ज़रूरत पढ़ने पर हेलिकॉप्टर का सहारा भी लेंगे इस बर पाटी की ओर से δो हेलिकॉप्टर हाईर किये गए हैं ऐसा पहली बार हुआ है जब पाटी ने अपनी तरफ से हेलिकॉप्टर हाईर किया है वो भी दो दो पार्टी सुत्रों के मुताबिक चिराग पासवान चाहते हैं कि दोनों हेलिकॉप्टर का इस्तिमाल पार्टी के अन्यनेता करें इसे जादा से जादा इलाके को कवर किया जा सकेगा पहले चरण में पार्टी 71 में से 42 सीटों पर चुनाव लड़ रही है चिराग पासवान ने अपनाई भी है अब देखना यह होता है कि चिराग पासवान के इस फैसले के बाद है लोगों के दिलों में ये कितना घर बना पाते हैं लोगों के जमीनी अस्तर से लोगों से जुड़ाव उनका कितना फाइदेमंद हो पाता है ये आरे वाला दस्तारिख बता देगा बहरहाल आप बने रहें लाइब सिटीज के का टली थाला आता पाता कि अाता मेंद हो रहे।